तो सबी अभी क्या चाहते हैं? बाबा हम बचों से यही चाहता है कि मेरा एक-एक बच्चा कर्माती तवस्था के नजदी का आ जाए तो हम सबी भी कर्मातीत का अर्थी है अती तो हो जाएंगे फिर तो चले जाएंगे लेकिन अभी कर्मातीत का अर्थ यह है कि कर्म के बंधन से मुक्त हो जाएं जब चाहे कर्में इंद्रियों से अपने को नियारा और प्यारा कर सके और जब चाहे तब कर्में इंद्रियों का आधा लेके करम करें वश नहीं हो जैसे देखो कभी गुसा आता है यह भी तो कर्म है न तो जब गुसा आता है तब कितना ही कहते हैं आरे शानत हो जाओ, शानत हो जाओ, शानत हो जाओ लेकिन गुसा अपने तरफ इतना खीचता है जो उसे मुक्त नहीं हो सकते हैं, बंदन से मुक्त नहीं हो सकते इच्छाएं जो उत्पन होती है इच्छाएं अपने इतने वश कर देते है जो हम चाहते हैं कि करम ये नहीं करे लेकिन करम के बंधन में आ जाते तो करमातीत बंदना माना करम के बंधन में नहीं आए करम तो करना पड़ेंगा क्योंकि जो करम इंद्रियों का आधार लिया है तो करम तो करेंगे लेकिन करम करते भी करम के बंधन से न्यारा और बाप का प्यार तो हम सभी करमातीत बंने के पुर्शारत में है कोई भी करम करें लेकिन मालिक हो के करम करें क्योंकि करम इंद्रियों मेरी है ना अभी ये मुख है उसको हम क्या कहता है मेरा मुख मैं मुख नहीं कहते है मेरा मुख कहते है मेरा हाथ कहते है तो जो मेरा है उसका मैं मालिक हूँ ना तब तो मेरा कहती हूँ तो कोई भी करम हिंद्री करम के लिए मिली हुई है लेकिन वो कर्म बंदन में नहीं लावे ऐसे करमाती तो अभी हम बन सकते हैं लेकिन करम के पहले आधार जो है पहले संकलब चलता है ये करो ये नहीं करो संकलब आता है और संकलब उत्पन कौन करता है मन मन में ही संकलब उत्पन होते है तो कर्माती बनने के लिए हमको मन जीत भी बनना पड़े तो मन मेरा है अगर मन मेरा है तो मैं जो संकलब करने चाहूं वो कर सकती हूं ऐसे नहीं कि कोई इच्छाओ उत्पन हो और उसके वश मैं हो जाओं तो ये करवाती तिस्थिती नहीं करम के बंदर में आगया है ना मालिक तो मैं हूँ ना तो करम के कोई भी बंदन में ना आना अर्थात करवाती थि बाकी तो करवाती तो हो जाएंगे फाइनल फिर तो हम अपने राज में चले जाएंगे लेकिन अभी करमेंद्रियों के आधार में रहना है रहते हुए भी करमाती तवस्था का अन्भाव करना है तो कोई भी करम के बंदन में नहीं है उसके लिए हमको पुर्शारत ये करना पड़ेंगा जो मन संकलप उत्पन करता है उस मन जीत बनना पड़ेंगा जो संकलप चावू वो कर सकती हूँ